नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। पंजाब राज्य का एक बहुत बड़ा खुलासा बहुत बड़े स्तर पर आ गया है। राज्यपाल को Bhagwant Mann ने चिट्ठी लिखी थी Banwarilal Purohit को, जो कि पंजाब के राज्यपाल हैं। उससे Bhagwant Mann ने, उन्होंने कहा था Bhagwant Mann ने कि हमें केंद्र तक ये बात पहुंचानी है, राष्ट्रपति तक, कि पंजाब को जो ग्रामीण विकास फंड के लिए पांच हजार छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए जो केंद्र को दे रहे थे वो कहां है, उसका विवरण कहां है। अब इस पर सुनिए दर्शकों, जवाबी यहां पर पत्र दाखिल किया गया है, जवाबी पत्र दिया गया है राज्यपाल Banwarilal Purohit के द्वारा पंजाब सरकार को। क्या खुलासा हुआ? पचास हजार करोड़ का कर्ज बढ़ चुका है पंजाब के मुख्यमंत्री के ऊपर, Bhagwant Mann के ऊपर, Kejriwal के ऊपर। और ये है असलियत आम आदमी पार्टी की। फिर क्या था, देखिए यहां पर akali dal अध्यक्ष घेर रहे हैं, इसके साथ आपको बता दें यहां पर BJP घेर रही है। और कौन-कौन सी बातें कही गई है मैं आपको ये भी बताऊंगी। यहां पर दर्शकों एक बात सामने आ रही है कि पंजाब के पास फंड नहीं है, पचास हजार करोड़ का वित्तीय नुकसान अभी पंजाब सरकार झेल रही है और ये कर्ज है, ये केवल कर्ज है सरकार के ऊपर, पंजाब सरकार के ऊपर पचास हजार करोड़ का, एक हजार दो हजार नहीं, ये बहुत बड़ी राशि है पचास हजार करोड़ रुपए की। क्या हुआ पैसे? क्या होटल्स में, फ्लाइट में और अपने आप प्रचार में Bhagwant Mann और अरविंद Kejriwal ने इतने पैसे फूंक दिए? ये सरकार से अब अलग-अलग पार्टियां निशाना बनाकर सरकार को सवाल पूछ रही है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बनवारी लाल ने कह दिया कि ये मामला मैंने सुना है कि आप लोगों ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है इस मामले को लेकर। सुप्रीम कोर्ट को पहले क्लियर करने दीजिए, सुप्रीम कोर्ट अपने फैसला लेगी, उसके बाद इस पर कार्रवाई करने की कोशिश करें। अब मैं आपसे चाहूंगा कि आप पंजाब के लोगों को कितनी मदद कर चुके हैं इसका पूरा विवरण दे, पूरा खाका दे। पचास हजार करोड़ का कर्ज पंजाब सरकार कार्यालय में कैसे हुआ? और पंजाब सरकार ने ना बाढ़ प्रभावित लोगों को मदद की, ना पंजाब में अभी जो लगातार पंजाब सरकार को नुकसान हुआ, पंजाब की जनता इससे जूझ रही है, उसके लिए कोई भरपाई की, पंजाब में नई योजनाओं को भी नहीं लाया। एक हजार मासिक रुपए देने वाले महिलाओं के किए गए वादे कहां गए जो पंजाब सरकार ने की थी इलेक्शन से ठीक पहले? आप सत्ता में आ गए, लेकिन अभी कहां है आपके वादे? अब जरा सुनिए, मैं आपको बता दूं Banwarilal Purohit जी ने क्या कहा। उन्होंने कहा कि मैं सबसे पहले बताना चाहूंगा पंजाब के लोगों की सेवा करना मेरा कर्तव्य है और इसी कर्तव्य के द्वारा राज्यपाल ने पत्र में जवाबी पत्र लिख दिया है कि मीडिया रिपोर्ट से जानकारी मिली है कि आपने सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला ले गए हैं आप, और अब, अब मुझे प्रधानमंत्री को आश्वस्त करना है कि आपके द्वारा जितने कर्ज हुए हैं इसकी जो भरपाई है ये पंजाब की जनता के लिए की गई है, मुझे इसका पूरा विवरण चाहिए। ये Banwarilal Purohit ने Bhagwant Mann से जवाब मांगा है कि इसका कनेक्शन हुआ। पचास हजार करोड़ का कर्ज जो हुआ है पंजाब सरकार पर, तो ये कर्ज किस लिए लिया गया था, ये पैसों को कहां लगाया गया, क्या पंजाब की जनता की सेवा में लगाया गया है या फिर किसी और मतलब से लगाया गया है, या फिर विज्ञापन में और विमानों में और होटल्स में बुक किए गए हैं पैसा, हवाला मनी में चला गया, कहां गया? क्या ये इलेक्शन से पहले एक और एक बिगुल बजवा रहे हैं प्रधानमंत्री के खिलाफ Bhagwant Mann और अरविंद Kejriwal? प्रधानमंत्री से ग्रामीण विकास फंड के लिए पांच हजार छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए मांग तो रहे हैं, लेकिन पचास हजार करोड़ का कर्ज क्यों लिया, क्या किया, ये पूरा विवरण मांग रहे हैं राज्यपाल जी। दर्शकों, बहुत बड़ी खबर इस वक्त की, और पंजाब सरकार इससे घिरती दिखाई दे रही है। पहले तो शराब घोटाला, दो मंत्री अंदर, शीश महल घोटाला, पूरे बड़े स्तर पर इनकी जग हसाई हुई कि आम आदमी पार्टी बताकर अपने आप को सत्ता में आए थे। अब तीसरी बात, ये घिर गए पचास हजार करोड़ के नुकसान में। आपको मैं ये भी बता दूं, Bhagwant Mann को कई बार Kejriwal का ड्राइवर तक कह दिया गया है कि ये Kejriwal के कामों के लिए अपने विमानों को मुहैया कराते हैं और इसी वजह से इनका सारा कर्ज बढ़ चुका है। पंजाब पूरा कर्ज में डूब चुका है। देखिए, पंजाब सरकार की वजह से पंजाब की जनता कई परेशानियों का सामना कर रही है। हालांकि akali dal बिल्कुल एकदम निष्पक्ष तरीके से आवाज जनता के लिए उठा रही है। आपको मैं बता दूं, खालिस्तानियों के ऊपर कार्रवाई न करने के भी आरोप Bhagwant Mann और Kejriwal के ऊपर लग चुके हैं कि Kejriwal जब से आए हैं सत्ता में, यहाँ पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार आई है, तब से खालिस्तानियों के हौसले और बुलंद हो गए। Congress ने इतनी बुलंदगी करने का कभी अवसर नहीं दिया था जितना आम आदमी पार्टी ने। तो आम आदमी पार्टी सबसे कम कार्यकाल में सबसे बड़ी भ्रष्टाचारी पार्टी साबित हो चुकी है और यहाँ पर BJP akali dal इल्जाम लगाते नजर आ रहे हैं। और इल्जाम भी क्या, ये कह रहे हैं कि सब कुछ तो सामने प्रूफ है तो हम क्यों ना बोले। अब मैं आपको बता दूं कि पहले तो विवरण मांग चुके हैं राज्यपाल जी Banwarilal Purohit जी, और अब परवेश साहिब सिंह BJP नेता, इन्होंने कह दिया कि देखिए क्या लिख रहे हैं एक्सपोस्ट पर, ये लिख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के कार्यकाल में पंजाब सरकार का कर्ज पचास हजार करोड़ और बढ़ा। पहले से ही कर्ज में डूबा पंजाब, अब मुख्यमंत्री और महामुख्यमंत्री का कर्जा जनता अपनी जेब से भरेगी। देखिए, तंज कस दिया परवेश साहिब सिंह ने, BJP के नेता, पंजाब सरकार पे। और महामुख्यमंत्री किसको बताया? अरविंद Kejriwal को। एक तो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं ही, ऊपर से पंजाब भी संभाल रहे हैं अरविंद Kejriwal. अरविंद Kejriwal के निशानों पर, इशारों पर ये Bhagwant Mann पंजाब को डुबाने का काम कर रहे हैं, ये BJP आरोप लगा रही है। दर्शकों सुनिए, ये कर्ज किस पर खर्च किया गया, अब मैं आपको बता रही हूं, एक विवरण तैयार किया गया है। ये किया है सुखबीर बादल ने। सुखबीर बादल ने यहाँ akali dal के अध्यक्ष हैं, यहाँ पर इन्होंने निशाना साधा है, Bhagwant Mann को आईना दिखा दिया, Kejriwal को आईना दिखा दिया। इन्होंने कहा कि आपके चौदह वादे कहां गायब हुए, और इन्होंने अपने भाषा में लिखा पंजाब मंगदा जवाब। Twitter पर जो पूर्व में Twitter था अब एक्सपोस्ट हो चुका है, उसमें सुखबीर बादल अध्यक्ष akali dal, akali dal वैसे भी BJP के साथ आएगी, उन्होंने पूछा पंजाब जवाब मंगदा, पंजाब जवाब मांग रहा है, चौदह वादे कहां गए? दर्शकों आपको मैं एक बार याद दिला देती हूँ, चौदह वादे। फसल मुआवजा भुगतान नहीं किया गया, बाढ़ मुआवजा भुगतान नहीं किया गया, महिलाओं को हजार रुपए माह भुगतान नहीं किया गया, बुजुर्गों को संशोधित पेंशन भुगतान नहीं किया गया, नवविवाहित लड़कियों को शगुन नहीं किया गया, बेरोजगारी भत्ता, भगत पूरन सिंह स्वास्थ्य बीमा योजना बंद हो चुका है, निशुल्क तीर्थ योजना बंद हो चुका है, छात्राओं को निशुल्क साइकिल देना नहीं दी गई। ये सब सब वादे में थे जो akali dal के नेता यहाँ पर पंजाब सरकार का पर्दाफाश कर चुके हैं। जरूरतमंद परिवारों को निशुल्क बर्तन नहीं दिए गए, आटा दाल योजना कार्ड हटा दिए गए, सेवा केंद्र बंद कर दिए गए हैं, सुविधा केंद्र बंद कर दिए गए हैं और नई सड़कें, फ्लाईओवर का ढांचा बनकर तैयार भी नहीं है, निर्माण नहीं हुआ। अब पता चल रहा है कि दिल्ली सरकार ने आत्म प्रचार और कोई अलग-अलग विज्ञापनों को खर्च करने के लिए पचास हजार करोड़ का कर्जा लेकर ये दोनों बैठ गए हैं। Bhagwant Mann अब देखिए पंजाब की जनता के नजरों से नहीं बचेंगे। Kejriwal के इशारों पर यह हुआ है और Kejriwal जो सुपर सीएम कहलाते हैं अब उनको जवाब देना होगा। कह रहे हैं कि Kejriwal के हवाई यात्रा, होटल बिल का भुगतान करने पर यह क्या पचास हजार करोड़ खर्च किया गया, जब पंजाब की जनता को चौदह वादों से नहीं दिए गए, नहीं भरपाई की गई उनके चौदह वादे, तो कहां गए पैसे? पचास हजार करोड़ कहां गया, कहां है जवाब? और इसी वजह से यहां पर पंजाब सरकार घिरती नजर आ रही है। Banwarilal Purohit बहुत ज्यादा नाराज हैं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले आने का इंतजार वो कर रहे हैं और कह दिया उचित होगा मामले में कोई भी अगला कदम उठाने से पहले सर्वोच्च न्यायालय के फैसले का इंतजार करिए पंजाब सरकार, ये कहा है पुरोहित, Banwarilal Purohit ने। तो अब ये विवाद पैदा हो गया जब से Bhagwant Mann ने चिट्ठी लिखी है पांच हजार छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए जारी करने के लिए, और ये रूरल डेवलपमेंट फंड है यानी ग्रामीण विकास योजना, ये जितना भी फंड है इससे रिलेटेड था। Bhagwant Mann को पांच हजार छह सौ सैंतीस करोड़ चाहिए थे केंद्र से, और केंद्र के वजह से Banwarilal Purohit ने पहले पूछा कि पहले तो आप विवरण दीजिए कहां है पचास हजार करोड़ रुपए, किस लिए कर्जा लिया? क्या Bhagwant Mann ने पंजाब की जनता के लिए कर्जा लिया? नहीं, खाका तैयार है। अब देखिए Bhagwant Mann को जवाब देना भारी पड़ेगा और अगर जवाब नहीं दे पाए तो यहां गवर्नर की खत से घिरती नजर आई आप पंजाब की जनता की नजरों में जीरो हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। वैसे भी akali dal के लोग BJP के साथ गठबंधन करने को तैयार हैं और Congress ने भी आम आदमी पार्टी को आईना दिखाने का काम कर दिया है। जब से पंजाब सरकार ने और यहाँ आम आदमी पार्टी ने दिल्ली अध्यादेश पर Congress के साथ, यहाँ आपको बता दें, राजनीति में जैसे की जाती है हेराफेरी वैसे करने की कोशिश की है। तो अब Congress सरकार जाग गई है। देखने वाली बात होगी पचास हजार करोड़ आखिर कहां गया, कर्ज किस लिए लिया गया, इस पर जवाबदेही क्या तय करते हैं सुपर सीएम दिल्ली के और पंजाब के सीएम Bhagwant Mann. बने रहिए, आपकी जो भी राय जरूर रखें। शुक्रिया।